ओम सूर्याय नमः। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको surya grahan के बारे में जानकारी दूंगा। दोस्तों, साल का बड़ा surya grahan लगने जा रहा है। surya grahan का प्रभाव भारत के अंदर रहेगा या नहीं रहेगा, surya grahan कब से कब तक चलने वाला है, surya grahan में किन किन बातों का ध्यान रखना है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीध रेखा में आते हैं तो खगोलीय घटना surya grahan घटित होता है। अर्थात जब चंद्रमा घूमते हुए सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है तो सूर्य का प्रकाश धरती पर नहीं पड़ता, जिसे surya grahan कहा जाता है। चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करता है तो उसकी दूरी भी बदलती है। कभी चंद्रमा पृथ्वी के नज़दीक तो कभी दूर रहता है। पृथ्वी के समीप होने पर चंद्रमा बड़ा दिखाई देता है और दूर होने पर छोटा नजर आता है। surya grahan के समय चंद्रमा अगर पृथ्वी के नज़दीक होता है तो यह बड़े आकार में होने के कारण पृथ्वी से सूर्य को पूरी तरह से ढकता है। वही जब दूर होता है तो छोटे आकार के कारण सूर्य के बीच के हिस्से को ही ढक पाता है, जिससे सूर्य का किनारा नजर आता है तो आसमान में आग का एक छल्ला बनता है। इसे रिंग ऑफ द फायर कहा जाता है। रिंग ऑफ द फायर पूरा होने में लगभग तीन घंटे से ज़्यादा का समय लगता है, लेकिन वास्तविक रिंग ऑफ फायर कुछ सेकंड से लेकर बारह सेकंड तक होता है। साल 2024 का आखिरी वलयाकार surya grahan प्रशांत महासागर, दक्षिणी अमेरिका, अर्जेंटीना, फिजी, चिली समेत अन्य इलाकों में देखा जा सकेगा। हालांकि साल 2024 का यह surya grahan भी भारत में दिखाई नहीं देने वाला है। सबसे बड़ी बात यह है कि यह भारत में दिखाई नहीं देगा। surya grahan के 12 घंटे पहले और इसके समापन तक का समय सूतक काल माना जाता है। इस दौरान शुभ कार्यों की मनाही होती है। मंदिर के कपाट बंद किए जाते हैं। हालांकि जहां ग्रहण नजर नहीं आता वहां सूतक काल मान्य नहीं होता। इसलिए साल का दूसरा आखिरी surya grahan भारत में नजर न आने के कारण सूतक और ग्रहण का जो समय है उसका कोई भी विचार नहीं रहने वाला है। दोस्तों, बात करते हैं ये ग्रहण किस दिन पड़ने वाला है। तो यह ग्रहण अमावस्या के दिन पड़ने वाला है। यह ग्रहण कब पड़ेगा? सर्व पितृ अमावस्या वाले दिन। दूसरे दिन से नवरात्रि प्रारंभ हो जाएंगे। तो ये अमावस्या कब की है? 2 अक्टूबर की। ध्यान से एक एक बात सुनना है और गर्भवती महिलाओं को किन किन बातों का ध्यान रखना है वो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दूंगा। 2 अक्टूबर को साल 2024 का दूसरा और आखिरी surya grahan लगने जा रहा है। यह एक वलयाकार surya grahan होगा, जिसके चलते कुछ जगहों पर थोड़े समय के लिए रिंग ऑफ द फायर नजर आएगा।
Surya grahan और चंद्र ग्रहण की खगोलीय घटना बेहद ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। 2 अक्टूबर दिन बुधवार को साल 2024 का आखिरी Surya grahan लगने जा रहा है। यह Surya grahan पूर्ण रूप Surya grahan होगा, यानी पूर्ण रूप से होगा, जिसे रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। इस दौरान Surya grahan के चलते कुछ स्थानों पर आसमान में आग का एक छल्ला सा नजर आएगा। 2 अक्टूबर को सर्वपितृ अमावस्या के साथ श्राद्ध पक्ष का समापन होगा। इस बार श्राद्ध पक्ष की शुरुआत 18 सितंबर को चंद्र ग्रहण से हुई थी और 2 अक्टूबर को Surya grahan के दिन समापन होने जा रही है। और साथ ही यह ग्रहण काफ़ी लंबा चलने वाला है। तो 2 अक्टूबर को रात नौ बजकर के तेरह मिनट से यह ग्रहण प्रारंभ होगा, जो कि रात तीन बजकर के सत्रह मिनट पर समापन होगा। साल 2024 में दो ग्रहण, चंद्र ग्रहण और दो Surya grahan लगे थे। 2 अक्टूबर को लगने वाला ग्रहण साल का आखिरी Surya grahan होगा। इसके बाद इस साल ग्रहण नहीं लगेगा। दोस्तों, अमावस्या के दिन पितरों की पूजा की जाती है। अमावस्या के दिन पितरों की पूजा का बड़ा महत्व होता है। तो इस दिन सुबह के समय आपको क्या करना है, पितरों के सामने दीपक जलाना है। पितरों के सामने आप हाथ जोड़ करके ओम पितृदेवताभ्यो नमः, ओम पितृदेवताभ्यो तर्पयन्ताम, ऐसा कह करके आप पितरों की पूजा करें। और साथ ही इस दिन माता लक्ष्मी को आप खीर का प्रसाद जरूर समर्पित करें। अमावस्या की रात को माता लक्ष्मी को खीर का प्रसाद समर्पित किया जाता है। बात करते हैं ग्रहण के समय कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है। देखो, ग्रहण जब पड़ रहा हो तो जाप वगैरह अगर आप करते हैं तो वह जल्दी सिद्ध हो जाता है। अगर किसी देवता का आप जाप करते हैं तो वो जल्दी सिद्ध हो जाता है, आप जाप कर सकते हैं। लेकिन ध्यान देना है, गर्भवती महिलाएं दीपक ना जलाएं, उनके हस्बैंड भी दीपक ना जलाएं और खाना वगैरह भी ना जलाएं पकाएं, चाहे भारत में है या नहीं है। लेकिन फिर भी इन बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि ग्रहण जब प्रारंभ हो तब से लेकर समाप्ति तक, यानी 9:13 से लेकर के 3:17 तक आपको बीच में कुछ भी अग्नि वगैरह का काम नहीं करना है, सोना नहीं है। अगर आप ज़्यादा नहीं तो ग्रहण जब मध्यम काल में हो तब तक तो आपको जगना है और भगवान के मंत्रों का जाप करते रहें। हालांकि यह ग्रहण भारत के अंदर नहीं रहने वाला है, फिर भी थोड़ा नियमों का पालन जरूर कर लें, क्योंकि यह ग्रहण कन्या राशि में रहेगा और कन्या राशि के साथ साथ मेष राशि, कन्या राशि, मिथुन राशि और सिंह राशि, चार राशि वालों को विशेष सावधानी रखनी, क्योंकि Surya grahan है और सूर्य सिंह राशि के स्वामी हैं और मेष राशि में उच्च के हो जाते हैं क्योंकि उनकी शुभ राशि है। और साथ ही आपको ध्यान देना है कि कन्या राशि में ग्रहण पड़ रहा है तो मिथुन और कन्या राशि जो है वो बुध की राशि है, तो विशेष ध्यान आपको देना है। बुधवार के दिन ये ग्रहण पड़ रहा है तो कुछ राशि वालों के लिए ग्रहण अच्छा रहेगा, जैसे वृषभ राशि, कर्क राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, इन राशि वालों के लिए तो ये ग्रहण बहुत ही अच्छा और शुभ रहने वाला है। गर्भवती महिलाओं को किन किन बातों का ध्यान रखना है, ध्यान से सुने। देखो, गर्भवती महिलाएं सबसे पहले तो आप ध्यान रखेंगे कि गेरू ले आएँ बाजार से, पूजा वाली दुकान से मिल जाता है। गेरू ला कर के पेट पर लगा लें, गेरू ला कर के पेट पर आपको लगा लेना है। इससे ग्रहण का जो अशुभ प्रभाव है वो बच्चे पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ग्रहण का जो अशुभ प्रभाव है वो सबसे पहले बच्चों के ऊपर पड़ता है। जो गर्भ में बच्चा होता है उसके ऊपर इसका प्रभाव बहुत ही विपरीत पड़ता है। साथ ही इस दिन जब दिन में आप पितरों के नाम से पूजा पाठ करें, दान पुण्य करें और ब्राह्मणों को भोजन कराएं, पितरों को विदा करें, इससे पितृ प्रसन्न होकर के आपको आशीर्वाद देंगे और पितृ प्रसन्न होकर के विदा होंगे तो आपके ऊपर पितृदोष भी नहीं लगेगा। फिर पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके आप पीपल वृक्ष की 108 परिक्रमा करें, इससे आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा, देवताओं के साथ साथ पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। फिर आप शाम के समय पितरों के सामने मंदिर में भगवान शिव के सामने पीपल वृक्ष के नीचे इन जगहों पर, चौराहे पर, इन जगहों पर दीपक जरूर जलाएं और एक लोटा जल लें। पितरों की फोटो के सामने से लेकर के घर के मेन दरवाजे से थोड़े बाहर तक जल डालते जाएं, पितरों को विदा करें, इससे पितृ प्रसन्न होंगे। दोपहर के समय पितरों को विदा किया जाता है। गर्भवती महिलाएं बस इसी बात का ध्यान रखें, क्योंकि पूर्ण रूप से ग्रहण भारत में नहीं है, तो गेरू वगैरह लगा लें और अग्नि वगैरह का काम ना करें, भगवान के नाम का उच्चारण करते रहें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी।